Hi friends, welcome back to AnitaCooking। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Balushahi की रेसिपी। Balushahi सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, ये स्वीट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो इन Balushahi को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम मैदा ले ली है, जिसको मैंने पहले से ही छान लिया है और एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लिया है। तो चलिए अब हम इसमें क्या करते हैं, सामान डालना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल रही हूँ नमक, एक पिंच मैंने यहाँ पर नमक डाला है। नमक का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, जब भी हम कोई स्वीट डिश बनाते हैं तो उसमें नमक ज़रूर डालिए। फिर हम यहाँ पर डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर, तो ये मैंने आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल दिया है। अब हम यहाँ पर डालेंगे 70 ग्राम घी। घी हमें यहाँ पर पिघलाना नहीं है, ऐसे ही थोड़ा सा गर्म कर लेना है और डाल देना है। सर्दियाँ चल रही है, जैसे मैंने इसको पिघला के इस बाउल में किया तो तुरंत ही जमना शुरू हो गया। तो ये बिल्कुल जमा हुआ भी नहीं है और बिल्कुल पिघला हुआ भी नहीं है। तो 70 ग्राम हमें यहाँ पर घी डाल लेना है। अब क्या करना है, हमें यहाँ पर पानी ले लेना है। तो पानी का कोई मेजरमेंट नहीं है, हमें इसका डो बनाना है। पहले हम मैदा में घी को और जो भी हमने ये सामान डाला है इसको अच्छे से मिला देंगे, बिल्कुल एक मुठ्ठिया बनने तक मिलाते रहेंगे इसको। ये देखिए सारा सामान अच्छे से मिल चुका है इसमें। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक डोसा बनाना शुरू कर देंगे। डो नहीं बनाना है, ज़्यादा मसाला नहीं है, इसका डो हमें हल्के हाथों से बनाना है। थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाला और इसका डो बनाया। पानी थोड़ा-थोड़ा हम इसलिए डाल रहे हैं कहीं हमारा डो पतला ना हो जाए, आटे में ग्लूटन ना आ जाए। तो इस तरह से इसका डो बनाना शुरू कर देना है। फिर से थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर से हल्के से हाथों से इसको मसलना शुरू करेंगे। इसका जब भी हम आटे इस डो को बनाते हैं, Balushahi के डो को बनाते हैं, तो उसमें दबा के हाथ नहीं लगाना है, हमें हल्के हल्के हाथों से इसको घुमाते रहना है। थोड़ा थोड़ा पानी लेना है और ज़्यादा करके इसमें उंगलियों का आपको इस्तेमाल करना है। उंगलियों से ज़्यादा करके इस डो को घुमाते रहिए, बस इसी तरह से ये डो बन जाएगा। तो ये देखिए डो बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसको क्या करते हैं, 10 से 15 मिनट के लिए साइड में छोड़ देते हैं। और ये देखिए काफ़ी सारा पानी बच चुका है, बस इतना ही पानी लगा है यहाँ पर, लगभग में आधा कप से भी बहुत कम। अब हमने एक भगोना ले लिया है, अब हमें चाशनी तैयार करनी है। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच, सॉरी आधा कप पानी डाला और एक कप भरकर चीनी डाल दी है। मेजरमेंट आप किसी भी बर्तन से कर सकते हो, बस पानी का जो, आ, कंसिस्टेंसी या क्वांटिटी होगी वो आपको आधी लेनी होगी। फिर उसके बाद मैंने खाने वाला जो लाल फूड कलर होता है वो वाला डाल दिया, जो हमारा जलेबी वाला कलर होता है, उससे बहुत अच्छा कलर आता है जब हम इसकी चाशनी सी बनाते हैं। फिर हमने इसको गैस के फ्लेम पे रख दिया है चाशनी बनाने के लिए। इसको घुल जाने देते हैं, थोड़ा सा चीनी को चला देते हैं। तो चीनी की हमें चाशनी तारवार वाली नहीं बनानी है, ऐसी बनानी जैसे हम गुलाब जामुन की चाशनी बनाते हैं, बस उससे थोड़ी सी थोड़ी सी चिपचिपी यानी थोड़ी सी गाढ़ी। ये देखिए चीनी धीरे धीरे इसमें मिलनी शुरू हो गई है, बस इसको आप थोड़ा सा चलाते रहिए।
तो ये देखिए अब हमने यहाँ पर आधा पानी डाला है, यानी डबल चीनी है उसका आधा पानी है, तो चिपचिपी तो ये बनी जानी है वैसे भी। बस थोड़ी सी देर इसको पका लीजिए इस तरह से। चलिए एक बार चेक करके देखते हैं। तो ये देखिए अभी ये इसमें एक चिपचिपापन नहीं आया है। इसमें कुछ चिपचिपापन ऐसा आना चाहिए जैसे शहद होता है, थोड़ा सा गाढ़ा होता है, थोड़ा वो चिपचिपाहट पे ज़्यादा होता है, बस इस तरह का। तो ये देखिए बस हमारी चाशनी यहाँ पर बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसको साइड में रख देते हैं और Balushahi बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख दी है। गैस का फ्लेम कर देंगे इसी टाइम एकदम लो, धीरे धीरे कढ़ाई गर्म होगी। तो Balushahi और गुलाब जामुन वगैरह होते हैं ज़्यादा करके घी में ही बनाए जाते हैं, तो मैं भी यहाँ पर घी का इस्तेमाल ही कर रही हूँ। अगर नहीं है तो आप रिफाइंड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कोई चीज़ हमारे पास नहीं होती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम बैठे रहे कि हमारे पास कोई चीज़ नहीं है, कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेना चाहिए। तो चलिए जब तक वो घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा हम Balushahi बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए आटा इसका कैसा हो रहा है, बिल्कुल ये महीन आटा नहीं है, ऐसा लग रहा है जैसे आटे में कुछ हो सा रहा है। ये देखिए तो हमें क्या करना है, इसको थोड़ी सी छोटी सी लोई को तोड़ना है, हाथ में इस तरह से घुमाना है, ऐसी पेड़ा नहीं बनाना है जैसे हम रोटी बनाते हैं दबा के पेड़ा बनाते हैं, ऐसा नहीं, हल्के हल्के हाथों से एक ही डायरेक्शन में इस तरह से घुमाएंगे। जब हम इस तरह से घुमाई में घुमाएंगे तो इसमें एक चक्री वाली लेयर सी बन जाती है ऑटोमेटिकली। तो इस तरह से घुमाया, और चाहे तो आप इस तरह से अंगूठा इस पे दबा के और इस तरह से घुमा सकते हैं। मार्केट में इसी तरह की Balushahi आती है। इस तरह से घुमाया और इस तरह से अंगूठे से इसको नीचे को प्रेस कर दिया। तो ये देखिए अब एक दूसरा भी आकार होता है, यानी दूसरा तरीका होता है Balushahi बनाने का। हमने पेड़ी को रोल किया, हल्का सा दबाया, और ये मैं यहाँ पर ले रही हूँ जो स्टिक पिन होते हैं जो सर में जूड़े में लगाए जाते हैं, वो उसका जो बैक हिस्सा होता है, पिछले वाला जो हिस्सा होता है, उससे इसमें इस तरह आर पार छेद कर दिया इस तरह से। तो आप इस तरह से भी इन Balushahi को बना सकते हो। तो ये देखिए चलिए Balushahi बनाकर हमने तैयार कर ली है। अब क्या करते हैं, तेल देख लेते हैं। जैसे ही मैंने इसमें थोड़ा सा आटा डाला वो तैर के ऊपर आ, आ रहा था, हल्का सा तैर कर, तो इसका मतलब हमारा तेल घी तैयार है सीखने के लिए Balushahi. अब जितनी इस कढ़ाई में आ सके इतनी Balushahi आप इसमें डाल दीजिए, भर के ज़्यादा ना डालिए क्योंकि ये तेल घी के अंदर जाने के बाद बहुत मोटी यानी काफ़ी मोटी हो जाती है, दो गुना से भी ज़्यादा मोटी हो जाती है। तो फिर ये सिकेंगी नहीं जब हम इसमें ज़्यादा डाल देंगे। तो थोड़ी थोड़ी Balushahi डालें और सेकना शुरू कर दें। तो ये देखिए तैर के ऊपर आने लगी है। जब ये तैर के ऊपर आने लगे और हल्का सा नीचे से सीख जाए तब आप इनको पलट दीजिए। तो ये देखिए जब हमने तेल में डाली, जब इनकी थिकनेस काफ़ी बारीक थी, अब डबल से भी ज़्यादा हो चुकी है। तो देखिए जब ये सिकने लगेगी तो इनका काफ़ी कलर भी चेंज होना लगेगा। आपको फ्लेम का ख़ास ध्यान रखना है Balushahi बनाते वक्त। काफ़ी मोटी होती है तो इसलिए आपको ये Balushahi एकदम लो फ्लेम पर सेकना है इस तरह से। तो देखिए Balushahi यहाँ पर लगभग में सिक कर तैयार हो चुकी हैं। इस तरह से उठाएंगे और काफ़ी सारा इनमें तेल सा भर जाता है। थोड़ी देर के लिए इसी तरह से पकड़ेंगे ताकि जो तेल घी है इसमें अंदर गया हुआ है वो निकल सके। तो ये देखिए हमें इस तरह की Balushahi को सेक लेना है। तो चलिए पहले चाशनी देख लेते हैं। तो ये देखिए चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। चाशनी हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करनी है, बस इस तरह की हमें चाशनी चाहिए। ये देखिए अब इसमें वही चिपचिपाहट आ रहा है जैसे शहद होता है ना, उसमें चिपचिपा चिपचिपाहट होता है, जो मोटे वाला चिपचिपाहट होता है, गाढ़ा गाढ़ा सा, बस इस तरह का। इस तरह की चाशनी हमें चाहिए थी। तो हमारी चाशनी परफेक्ट तैयार है। तो हम साथ ही साथ कढ़ाई से Balushahi को निकालेंगे और चाशनी के अंदर डालना शुरू कर देंगे। कोंचे चमचे की हेल्प से इनको थोड़ा सा चाशनी इनके ऊपर डालना शुरू करेंगे। ये देखिए तो एक बार का बैच हमारा बनकर तैयार हो चुका है। थोड़ी सी देर के लिए चाशनी में Balushahi को पड़ी रहने देंगे, पाँच सात मिनट के लिए लगभग भी, और फिर इनको निकाल कर रख देंगे। ठंडा होने के बाद इनको सर्व करेंगे। तो ये देखिए एक बार की Balushahi हमारे बनकर यहाँ पर तैयार हो चुकी है। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, ठंडी हो जाएगी तो चाशनी के ऊपर दिखाई भी नहीं देगी और इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। अब मेरे छोटे-छोटे बच्चे हैं, वो खाने के लिए मांग रहे थे, इसलिए मैंने ये गरम-गरम ही सर्व कर दी है। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना।